परिचय बच्चो आपने देखा होगा कि ब्लैक बोर्ड, चौक, कागज जैसी चीजों को बीच से मोडने या काटने पर हमें दो समान भाग प्राप्त होते हैं इन वस्तूओं को सम्मितिय कहा जाता है और वह रेखा जहां से वस्तूओं को मोड़ा या काटा जाता है वह सम्मिति रेखा कहलाती है उद्देशे इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे सम्मितिय वस्तूओं को परिभाशित करना सम्मिति रेखा को परिभाशित करना विभिन आकृतियों में सम्मिति रेखाओं की संख्या ज्याद करना सम्मिति रेखा के रूप में दरपन रेखा की व्याख्या करना दैनिक जीवन में सम्मिती के अनुप्रयोग का पुनारवलोकन सम्मिती क्या है? बच्चो, कंबल को देखें जब आप इसे बीच से मोरते हैं तो इसके बाएं और दाएं भाग एक जैसे दिखते हैं इस प्रकार कंबल को सम्मितिय कहा जाता है इस पत्ती को देखें पत्ती को मोड़ने पर इसके दो भाग एक दूसरे के समान दिखते हैं इस प्रकार यहा सम्मितिय है सम्मिति रेखा छुई मुई के पौधों की पत्तियों को देखें जब आप इन्हें छूते हैं तो ये दो भागों में मुड़ जाती हैं। क्या आप देख सकते हैं कि ये दोनों भाग एक जैसे दिखते हैं। वहाँ विशिष्ट रेखा जहां से पत्तियां मुड़ी हुई हैं, वहाँ सम्मिती रेखा कहलाती है। इस पग में भी एक सम्मिती रेखा है, जहां से ये दो समान भागों में मुड़ा हुआ है. सम्मिती आकरितियां बनाना कपड़े का एक टुकड़ा ले, इसे बीच से दो भागों में मोड़ें अब इस टुकड़े के बीच से दो छोटी-छोटी गोल परीधिये आगरितियां काटें तह खोलने पर आप सम्मीती रेखा युक्त सम्मीतिय आगरिती पाएंगे जहां से इसे दो समान भागों में काटा जा सकता है दो सम्मिती रेखाउं वाली आकरितियां मनू और मिरणाल के पास एक आयताकार केक है दोनों इसे दो बराबर बराबर भागों में बाटना चाहती है केक को दो प्रकार से बराबर बराबर भागों में बाटा जा सकता है क्या आप जानना चाहते हैं? ऐसा कैसे हो सकता है? आईए पता लगाएं केक को खैतिजिक रूप से बाटा जा सकता है जिससे इसके दो भाग समान दिखेंगे इसे ओध्वाधर रूप से भी दो समान भागों में बाटा जा सकता है इस तरह हम कह सकते हैं कि आयत में दो सम्मिती रेखाएं होती है अनेक सम्मिती रेखाओं वाली आकरितिया आर्ची के पास दो लंच बॉक्स हैं एक में तीन सम्मिती रेखाएं है उसे ये box पसंद नहीं है और उसने इस box को अलग रख दिया है उसने दूसरा वाला box लिया है आईए देखें, अरे इस box में चार सम्मिती रेखाएं है बच्चो इस सुंदर तारे को देखें आप देख सकते हैं कि तारे में पांच सम्मिती रेखाएं है इस आकृति को देखें और बताएं कि इसमें कितनी सम्मिती रेखाएं हैं। इसमें छे सम्मिती रेखाएं हैं। जया मितिय आकृतियों में सम्मिती। आयत में दो सम्मिती रेखाएं होती हैं। लेकिन वर्ग में चार होती हैं। प्रित्त में अनंत सम्मिती रेखाएं होती हैं। परावर्तन और सम्मिती चात्रों आपने अवश्य ध्यान दिया होगा कि जब आप दरपन के सामने खड़े होते हैं, आप और आपका प्रतिबिम्ब एक समान होते हैं। बना हुआ चित्र उस वस्तु का उसी रेखा में परावर्तन के कारण बना हुआ प्रतिबिम्ब होता है। ध्यान दें कि लंबाई और कोणों में कोई अंतर नहीं होता है, हाला कि प्रतिबिम्ब में वस्तु का बाया भाग दाई और होता है। और दाई भाग बाई और होता ह परावर्तन सम्मिती के अनुप्रयोग दूदवाला अपनी गाड़ी गली में एक स्थान पर खड़ी करके घरों का और खा में दूद देना चाता है क्या आप बता सकते हैं कि दूदवाला गाड़ी कहां खड़ी करें कि उसे दूनों घरों का तथा खा में दूद देने के लिए कम से कम पैदल चलना पड़े आईए ग्याद करें यहां हम परावर्तन सम्मिती का उप्योग कर सकते हैं माना क, दर्पण रेखा में का का प्रतिबिम्भ है जो यहां पर गली है, अब का और खा बिंदूँउं को मिलाएं। आप देख सकते हैं कि दर्पण, रेखा और का खा बिंदू पी पर मिलते हैं। इस तरह श्याम को अपनी गाड़ी बिंदू पी पर खड़ी करनी प्रतेक स्थान पर सम्मिती इस पत्ती को देखें, ये सम्मितीय है। इस तरह यहां तक की प्रकृती में अनेग सम्मितीय वस्तुए हैं। सारांश आए, हमने जो कुछ सीखा है, उसे संक्षेप में दोहराएं। समान रूप से संतुलित, समान उपात वाली आकृतियां सम्मितीय कहलाती हैं। जिस रेखा से आकृती को इस प्रकार मोणा जा सकता है कि उसके दो बराबर बराबर भाग हो जाएं, सम्मिती रेखा कहलाती है। सम्मितिय आकृती में एक, दो या अनेक सम्मितिय रेखाएं हो सकती हैं. कोई वस्तू और उसका दरपण में बना प्रतिबिम्ब, दरपण रेखा के संदर्भ में सम्मितिय होते हैं. हमारे दैनिक जीवन में कला, वास्तु शिल्प, टेक्स्टाइल, टेकनोलोजी, हभी गल् जैसी चीजों में सम्मिति पाई जाती है.